देखो, चार देश हैं, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान और यूनाइटेड स्टेट्स। इन चारों देशों ने मिलके एक क्वाड्रिलेटरल बनाया हुआ है, यानी कि इन चारों देशों ने एक गठबंधन बनाया हुआ है जिसे हम क्वाड्रिलेटरल के नाम से जानते हैं, चतुर्भुज कहते हैं। इसके माध्यम से, इस गठबंधन के माध्यम से ये देश जो है आपसी सहयोग को बढ़ाना चाहते हैं। इनकी क्या है, अभी हाल ही में एक मीटिंग हुई है, उस मीटिंग के संदर्भ में हम बात करेंगे कि भाई उस मीटिंग में क्या कुछ हुआ। फोर फॉर वन, कि भाई कहा जा रहा है कि ये जो चारों के चारों देश है, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान और अमेरिका, ये चारों के चारों देश हैं, ये किसी एक पर्पस के लिए एकजुट हैं। फोर फॉर वन, कुल मिला के इनका ये जो सहयोग है, इनका जो, जो संगठन इन्होंने बनाया है ना, कि भाई उनका जो है उद्देश्य क्या है, उस उद्देश्य के लिए कहा जा रहा है कि भाई किसी एक उद्देश्य के लिए ये चारों एकजुट हैं। आगे देखते हैं, Whatever the benefits of Quad, यहाँ क्वाड आया है क्वाड्रिलेटरल के लिए, है ना, चतुर्भुज के लिए। चतुर्भुज कहा गया है इन चारों देशों के गठबंधन को। तो whatever the benefits of Quad, कि भाई ये जो क्वाड है इसके बेनिफिट चाहे जो कुछ भी हो, India should not be led by, led का मतलब क्या होता है, प्रतिनिधित्व करना, बाय द यूएस। editorial बताता है कि क्वाड के बेनिफिट्स चाहे जो हों, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना, शुड क्या नहीं होना चाहिए कि भारत का प्रतिनिधित्व अमेरिका करे। India should not be led by the US, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भारत का प्रतिनिधित्व अमेरिका करे। कुल मिला के ये जो गठबंधन है ना, इसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई जो अमेरिका कहे उसी की बात सब माने, और खासकर भारत भी अमेरिका की बात को माने। ऑन रीजनल इनिशिएटिव्स, रीजनल का मतलब हो गया क्षेत्रीय, और इनिशिएटिव्स का मतलब हो गया पहल, कि भाई ये जो भारत के आसपास का क्षेत्र है इसमें अगर कोई भी पहल होती है, कोई भी पहल से मतलब है कि भाई चाइना के खिलाफ जो है क्या स्टैंड लेना है, उस बात पे ऐसा नहीं होना चाहिए कि अमेरिका जो कहे उसे ही भारत माने। आगे देखते हैं, With the second meeting of the Australia, India, Japan, United States quadrilateral strategic dialogue of foreign ministers in Tokyo on Tuesday. तो विथ द सेकेंड मीटिंग, तो ये दूसरी मीटिंग थी इन चारों देशों की, और ये जो दूसरी मीटिंग थी ये किस बात को लेकर थी मीटिंग, स्ट्रेटजिक। स्ट्रेटजिक का मतलब है यहाँ पे रणनीति संबंधी, है ना। तो रणनीति संबंधी मतलब एक देश और इन ये जो आपसी देश है ना, इनकी क्या नीति रहनी चाहिए, है ना, क्या रणनीति होनी चाहिए इसकी, उससे संबंधित बातचीत हुई, डायलॉग हुई। और इन चारों देशों के फॉरेन मिनिस्टर, विदेश मंत्री वहाँ पे उपस्थित थे। मीटिंग हुई टोक्यो में, और कब हुई, मंगलवार को। द क्वाड हैज एंटर्ड, तो इस मीटिंग के साथ ही ये जो क्वाड है, ये जो चारों देशों का जो गठबंधन है, हैज एंटर्ड, यह प्रवेश कर चुका है अ डिसाइसिव फेज। डिसाइसिव का मतलब होता है निर्णायक, और फेज का मतलब होता है दौर, चरण, अवधि। तो कुल मिला के editorial कहना चाह रहा है कि भाई इस मीटिंग के साथ ही यह जो क्वाड है यह एक निर्णायक दौर में एंटर कर चुका है।
द मिनिस्टर्स, ये जो चारों देशों के फॉरेन मिनिस्टर्स टोक्यो में मिले उनके लिए कहा गया है। तो द मिनिस्टर्स, अब देखो इन मिनिस्टर्स के लिए आगे एडिशनल जानकारी दी जा रही है कॉमा से कॉमा के बीच में। हु हैड लास्ट मेट, कि भाई ये जो चारों मिनिस्टर है ना, यह अंतिम बार कब मिले थे? At the UN general assembly, कि यूनाइटेड नेशन की ये जो जनरल असेंबली हुई थी ना, एक सामान्य बैठक हुई थी यूनाइटेड नेशंस की, उस दौरान इनकी मुलाकात हुई थी चारों मंत्रियों की। मेड अ कंसिडर्ड पुश, तो उस दौरान इन चारों मिनिस्टर ने क्या किया था, सोच विचार के, कंसिडर्ड का मतलब होता है सोचा विचारा हुआ, पुश, पुश का मतलब है किसी चीज को आगे बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करना है ना। Considered push to hold the meeting, यहाँ होल्ड द मीटिंग का मतलब है मीटिंग को आयोजित करने के लिए इन चारों मंत्रियों ने क्या किया था, विचार विमर्श किया था और प्रोत्साहित किया था इन चारों ने एक दूसरे को कि भाई मीटिंग आयोजित होनी चाहिए। अब देखो ये तो हो गई हमारी कॉमा टू कॉमा एडिशनल बात। अब सीधे हम यहाँ आते हैं, द मिनिस्टर्स डेस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, तो ये जो मिनिस्टर्स हैं, है ना, इन्होंने जो है अपनी मीटिंग को आयोजित किया डेस्पाइट द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, कि भाई कुछ दिनों पहले हमने देखा कि यूएन की जो जनरल असेंबली हुई थी उस असेंबली में भी इन्होंने सोच विचार के मीटिंग आयोजित करने का फैसला किया था और ये फैसला इन्होंने किया था कोविड नाइन्टीन के बावजूद। पेंडेमिक का मतलब होता है वैश्विक महामारी। आगे देखते हैं, इन अ डिपार्चर, अब देखो डिपार्चर का वैसे मतलब होता है प्रस्थान, लेकिन यहाँ पे डिपार्चर का मतलब है बदलाव, कि भाई जैसे आपका कोई प्लान है उसमें अगर आप कोई चेंज करते हो ना तो उसको कहा जाता है departure. In a departure from the earlier का मतलब है पूर्व, सीक्रेसी, सीक्रेसी का मतलब है गोपनीयता, कि भाई इन चारों देशों ने पहले क्या डिसाइड किया था कि भाई जो भी हमारी बातें होंगी वो गोपनीय रहेंगी, लेकिन अब इन्होंने क्या किया है, अपनी नीति में बदलाव किया है, परिवर्तन किया है। In a departure from the earlier secrecy, कि भाई पहले जैसी गोपनीयता को इन्होंने बरकरार नहीं रखा है, बातें इन्होंने उजागर की हैं, तो इन्होंने कुछ परिवर्तन किया है अपनी नीति में। They made public a large point of their deliberations. Deliberations का मतलब है यहाँ पे विचार विमर्श, कि भाई पूर्व में तो इन्होंने जो है गोपनीयता बरकरार रखने की नीति अपनाई थी, लेकिन फिलहाल इन्होंने क्या किया, दे मेड पब्लिक, इन्होंने सार्वजनिक कर दिया किस चीज़ को, a large part of their deliberations, कि भाई इन चारों देशों ने मिलके जो विचार विमर्श किया, जो बातचीत इन्होंने की, उसका अधिकांश हिस्सा जो है इन्होंने सार्वजनिक कर दिया। इंक्लूडिंग क्या क्या बातें इन्होंने सार्वजनिक कर दी, उनमें क्या क्या शामिल है जो बात इन्होंने सार्वजनिक कर दी, including the decision to make the FM, ये एफएम आया है यहाँ पे फॉरेन मिनिस्टर्स के लिए, चारों देशों के फॉरेन मिनिस्टर्स के लिए आया है यहाँ पे, including the decision to make the FM meeting an annual event. तो एक तो डिसीजन इन्होंने क्या लिया है कि भाई ये जो चारों देश हैं इनके जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं इनकी वार्षिक मीटिंग होगी। एनुअल का मतलब हो गया वार्षिक, है ना, इवेंट का मतलब है कोई भी घटना।
तो ये एक डिसीजन इन्होंने लिया है to make the FM meeting an annual event, कि भाई जो भी फॉरेन मिनिस्टर्स हैं चारों देशों के, उनकी मीटिंग जो है वार्षिक हो, है ना। तो एक तो ये डिसीजन भी इन्होंने लिया है। और क्या-क्या डिसीजन इन्होंने लिए हैं और इन सब डिसीजंस को इन्होंने क्या किया है, सार्वजनिक भी किया है। To cooperate on combat, combat का मतलब होता है फाइट करना, है ना, किसी के खिलाफ लड़ाई लड़ना। कॉपरेट का मतलब है सहयोग। To cooperate on combating the pandemic, pandemic आया यहाँ पे वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के लिए, और इन्होंने डिसाइड किया है कि भाई हम सहयोग करेंगे कोरोना वायरस से लड़ने में, कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ने में हम एक दूसरे का सहयोग करेंगे। एंड ऑन बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, इसके अलावा जो देश की आधारभूत संरचनाएं होती हैं उसको विकसित करने में हम एक दूसरे की मदद करेंगे ना, उसको निर्मित करने में, कनेक्टिविटी हम बढ़ाने की कोशिश करेंगे कि भाई एक देश दूसरे देश से, देश से समुद्री रास्तों से, रोड के माध्यम से, रेल के माध्यम से, है ना, तो किसी तरह से जितनी ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्टिविटी बढ़ सके उतना ज़्यादा बढ़नी चाहिए। And a supply chain initiative in the region, and a supply chain initiative का मतलब होता है पहल। और इन चारों देशों ने डिसाइड किया है कि भाई ये जो हमारा क्षेत्र है, हमारा आप, हमारा जो आपसी क्षेत्र है, इसमें हम क्या करेंगे, सप्लाई चेन को बढ़ाएंगे। सप्लाई चेन का मतलब होता है आपूर्ति करना, कि भाई किसी देश को किसी चीज़ की ज़रूरत है तो उस देश को हम क्या करेंगे, सप्लाई करेंगे आपस में एक दूसरे को ना, तो उस चेन को भी जो है हम मजबूत करेंगे। तो ये सारे डिसीजन इन्होंने मीटिंग में लिए। आगे देखते हैं। एज द होस्ट, अब भाई होस्ट कौन कर रहा था, है ना, मेजबानी कौन कर रहा था, कि भाई मेजबानी कर रहा था जापान। तो जापान प्राइम मिनिस्टर योशिहिदे सुगा, ये जापान के नए प्राइम मिनिस्टर हैं, है ना, जिनका नाम है योशिहिदे सुगा। तो एक मेजबान के रूप में, है ना, जापान के जो प्राइम मिनिस्टर है योशिहिदे सुगा, डिस्पेल्ड, डिस्पेल का मतलब होता है दूर करना, कि भाई एक मेजबान के रूप में जापान के प्राइम मिनिस्टर योशिहिदे सुगा ने क्या किया, दूर कर दिया। किस चीज़ को, एनी नोशन, किसी भी तरह के विचार को, any notion that he might, है ना, यहाँ पे नोशन का मतलब होता है एक तरीके का विचार, that he might not be as proactive as his predecessor. भाई देखो कई लोगों को क्या लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि भाई वह जो है ना योशिहिदे सुगा के बारे में कई लोगों को ऐसा लग रहा था कि भाई जिस प्रकार से शिंजो अबे बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिव का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होना, उसे कहा जाता है प्रोएक्टिव, है ना, किसी भी चीज़ में बढ़ चढ़ के भाग लेना। तो देखो इनके पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो अबे, वो क्या थे, इस क्वाड्रिलेटरल को लेकर बहुत ही ज़्यादा सजग थे और बहुत ही ज़्यादा सीरियस लेते थे वो ऐसे मैटर्स को। तो कई लोगों को ऐसा लग रहा था कि भाई इस, इस बात की संभावना है, माइट, कि शायद भी होना, कि शायद ऐसा हो सकता है कि भाई उनके जो प्रेडिसेसर थे, प्रेडिसेसर का मतलब है आपके पहले जो आ, आपके पद पे था, प्रेडिसेसर मतलब होता है पूर्ववर्ती, है ना, आपके पहले जो था शिंजो अबे। तो कई लोगों को ऐसा लग रहा था कि भाई हो सकता है कि mister Yoshihide Suga Shinzo Abe की तरह एक्टिव तरीके से काम ना कर पाए, लेकिन ये जो डर था ना, इस डर को मिस्टर योशिहिदे सुगा ने दूर कर दिया, है ना। तो डिस्पेल का मतलब होता है आपके मन में जो डाउट है, है ना, आपके मन में जो शंका है, उस शंका या उस डाउट को दूर करना।
अब देखो शिंजो अबे के बारे में क्या कहा जा रहा है ना। शिंजो अबे कौन थे? ये Shinzo Abe mister Yoshihide Suga से पहले जापान के प्राइम मिनिस्टर थे। अब देखो शिंजो, शिंजो अबे के बारे में कहा जा रहा है कि हु ओरिजिनली कंसीव्ड, कंसीव्ड का मतलब होता है धारणा बनाना, द आइडिया इन 2007। तो ये जो क्वाड्रिलेटरल देशों का विचार है, इस आइडिया को सबसे पहले कौन लेके आए थे? मिस्टर शिंजो अबे लेके आए थे 2007 में। मिस्टर शिंजो अबे ने 2007 में पहली बार ये धारणा बनाई, पहली बार उन्होंने ये सोचा कि भाई हमें क्या करना चाहिए, चारों देशों को मिलकर एक गठबंधन निर्मित करना चाहिए और आपसी सहयोग को बढ़ावा देना चाहिए। आगे देखते हैं, Australia's foreign minister Marise Payne attended. अब ये जो ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री हैं, है ना, ऑस्ट्रेलिया की जो विदेश मंत्री हैं जिनका नाम है मैरी पेन, अटेंडेड, इन्होंने भी इस मीटिंग में भाग लिया डेस्पाइट के बावजूद द 2 वीक क्वारंटीन। क्वारंटीन का मतलब जानते हो आप क्या होता है? क्वारंटीन का मतलब होता है जैसे कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से संक्रमित होने की, जैसे किसी व्यक्ति के कोरोना वायरस से संक्रमित होने की संभावना हो सकती है तो उसे हम क्या करते हैं, या फिर कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से संक्रमित है तो उसे हम क्या करते हैं, 7 दिन के लिए या 14 दिन के लिए बिल्कुल अलग कर देते हैं सभी व्यक्तियों से, इसे कहा जाता है क्वारंटीन। तो 2 week quarantine that she faces on return. अब देखो ऑस्ट्रेलिया की जो विदेश मंत्री हैं जिनका नाम है मैरी स्पेन, इन्होंने इस क्वाड्रिलेटरल की मीटिंग में भाग लिया ये जानते हुए कि जब वह वापस ऑस्ट्रेलिया लौटेंगी तो उन्हें 2 सप्ताह का क्वारंटीन पीरियड का सामना करना पड़ेगा। कि भाई अब ये ऑस्ट्रेलिया की फॉरेन मिनिस्टर वापस जब ऑस्ट्रेलिया जाएंगी ना तो इन्हें 2 सप्ताह तक क्वारंटीन में रहना, रहना होगा। तो देखो इनको क्वारंटीन में रहना होगा, इसके बावजूद भी ऑस्ट्रेलिया की फॉरेन मिनिस्टर ने क्या किया, इस मीटिंग को अटेंड किया। इसके अलावा और देखते हैं फेस, फेस का मतलब यहाँ पे सामना करना है ना। And India's external affairs minister S Jaishankar, और भारत के विदेश मंत्री की अगर हम बात करें है ना, जिनका की नाम है एस जयशंकर है ना, अंडरटुक, अंडरटुक का मतलब होता है अपने आप इस चीज को लेते हो है ना, जैसे भाई कहा कि आप अंडरटुक का मतलब है इस, इस, इस बात को लेना, इस चीज की जिम्मेदारी उठाना है ना, आप अपने अंतर्गत किसी काम को लेते हो उसे कहा जाता है अंडरटुक या अंडरटेक। अंडरटुक द जर्नी। अब ये देखो अब भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर है ना, ये भी जो है एक तरीके से टोक्यो गए हैं ना, इन्होंने भी इस जर्नी को जो है उठाया। डेस्पाइट के बावजूद the government's preoccupation with the LAC. Preoccupation का मतलब क्या होता है? प्री ऑक्यूपेशन या प्री ऑक्यूपाइड का मतलब होता है कि भाई आप पहले से ही व्यस्त हो, पहले से ही आप किसी चीज में उलझे हुए हो, उसे कहा जाता है प्री ऑक्यूपाइड या preoccupation. Despite the government's preoccupation with the LAC stand off, line of actual control, Bharat और चीन की जो बॉर्डर है उसे कहा, उसे कहते हैं हम एलएसी, स्टैंड ऑफ का मतलब होता है गतिरोध, है ना। स्टैंड ऑफ का मतलब होता है गतिरोध, एक ऐसी सिचुएशन जब किसी भी तरह की प्रोग्रेस नहीं हो पाती, बिल्कुल रुक जाते हो आप, है ना, ना आगे बढ़ पा रहे हो ना पीछे जा पा रहे हो, है ना, उसे कहा जाता है स्टैंड ऑफ। तो भारत और चाइना के बीच में एलएसी को लेकर गतिरोध की स्थिति बनी हुई है। तो पहले से ही भारत एलएसी को लेकर बहुत ही ज़्यादा उलझा हुआ है और इस बात के होते हुए भी मिस्टर जयशंकर ने जो है एक तरीके से क्या किया, क्वाड्रिलेटरल की मीटिंग करने टोक्यो पहुंचे। तो देखो कई कुल मिला के एडिटोरियल बता जा, बताना चाह रहा है कि भाई कई जो विदेश मंत्री हैं ना, इनको देखो क्या-क्या परेशानी उठानी पड़ी कि भाई ऑस्ट्रेलिया की जो विदेश मंत्री, मंत्री हैं ये जब ऑस्ट्रेलिया वापस जाएंगी तो इन्हें क्वारंटीन में रहना होगा दो सप्ताह तक। भारत के जो विदेश मंत्री हैं ये चाइना मैटर में उलझे हुए थे भारत में, लेकिन फिर भी ये इस मीटिंग में भाग लेने गए हैं ना। But it is probably the US, लेकिन संभवतया, प्रोबेबली का मतलब होता है संभवतया, it is probably the US, है ना, कि भाई संभवतया America that displayed the most eagerness, कि दैट डिस्प्ले, डिस्प्ले का मतलब होता है प्रदर्शित करना, most eagerness, the most eagerness, eagerness का मतलब होता है मतलब बहुत ही ज़्यादा तत्पर होना किसी चीज़ को लेकर, है ना, बहुत ही ज़्यादा उत्सुक होना किसी चीज़ को लेकर। तो अमेरिका जो है उसने बहुत ही ज़्यादा तत्परता प्रदर्शित की टू होल्ड द मीटिंग, इस मीटिंग को आयोजित करने के लिए कि भाई अमेरिका ने, संभवतः ऐसा लगता है कि अमेरिका जो है उसने ये बहुत ही उत्सुकता के साथ चाहा, बड़ी ही तत्परता के साथ, बड़ी ही तत्परता प्रदर्शित की अमेरिका ने कि भाई ये मीटिंग जो है इसको आयोजित किया जाना चाहिए। Just weeks before the presidential election, just weeks, भाई कुछ ही सप्ताह बचे हैं अमेरिका में राष्ट्रपति के चुनाव होने हैं और इन राष्ट्रपति के चुनाव से पहले अमेरिका ने ये जो क्वाड्रिलेटरल की मीटिंग है इसे आयोजित कराने में बहुत ही ज़्यादा तत्परता दिखाई, ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा लगता है, इस बात की संभावना नजर आती है प्रोबेबली। आगे देखते हैं, Mister Trump's COVID nineteen illness and sudden hospitalisation. अब देखो अभी हाल ही में आपको पता होगा कि मिस्टर ट्रंप को जो है ना कोविड नाइन्टीन जो है उनका इन्फेक्शन हो गया है, उन्हें कोरोना वायरस इन्फेक्शन हो गया है। तो मिस्टर ट्रंप जो है उनको जो है कोविड नाइन्टीन के, कोविड नाइन्टीन से बीमार हो जाना ना, कोविड नाइन्टीन से इलनेस हो जाना एंड सडन हॉस्पिटलाइजेशन, और फिर मिस्टर ट्रंप जब कोरोना वायरस की चपेट में आ गए तो तुरंत उनको जो है हॉस्पिटलाइज किया गया, हॉस्पिटल में ले जाया गया। Prompted US secretary, prompted, prompted का मतलब है प्रेरित करना कि भाई मिस्टर ट्रंप जो है बीमार हो गए कोरोना वायरस के चलते, उन्हें हॉस्पिटल में ले जाया गया। इसके चलते US secretary of state Mike Pompeo जो है इस बात के लिए प्रेरित हुए, है ना, इस बात के लिए प्रेरित हुए। किस बात के लिए प्रेरित हुए? अब देखो ये जो लिखा हुआ है ना यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, तो यूएस का जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होता है वह विदेश मंत्री के बराबर होता है। आप ये भी कह सकते हो कि अमेरिका का जो विदेश मंत्री होता है ना उसे आप यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी कह सकते हो। तो वर्तमान में कौन है वे? वे हैं माइक पॉम्पियो। तो माइक पॉम्पियो ने क्या कहा? To cancel other scheduled stops, कि भाई अन्य अन्य जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि अन्य जो पूर्व निर्धारित प्लान थे मिस्टर ट्रंप के, उनको क्या किया, कैंसिल कर दिया गया। In South Korea and Mongolia, कि भाई साउथ कोरिया में, दक्षिण कोरिया में और मंगोलिया में मिस्टर ट्रंप के अन्य जो प्लान थे उन प्लान को जो है माइक पॉम्पियो ने कैंसिल कर दिया है ना, ये ऐसा कुछ बताया। लेकिन टोक्यो में, लेकिन टोक्यो में देखो, टोक्यो को हर चीज, ये जो टोक्यो में जो मीटिंग हुई है क्वाड्रिलेटरल की, इसे प्रत्येक देश ने जो है बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से लिया है। बट इन टोक्यो क्या हुआ, टोक्यो में हमें क्या देखने को मिला कि मिस्टर माइक पॉम्पियो जो है उन्होंने इस बात को बिल्कुल क्लियर कर दिया। He made it clear that his mission was, है ना। तो क्या हुआ कि टोक्यो में हमें क्या देखने को मिला कि मिस्टर माइक पॉम्पियो ने इस बात को बिल्कुल क्लियर कर दिया that his mission was to direct the Quad, कि भाई जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनका जो मिशन है, वो उनका मिशन जो है वो क्या था, उनका mission direct the Quad. Quad यहाँ पे आया क्वाड्रिलेटरल के लिए, इन चारों देशों के लिए, कि भाई क्वाड को जो है निर्देशित किया जाए, डायरेक्ट किया जाए टुवर्ड्स किस ओर, building a coalition to counter, कि भाई जो क्वाड कंट्रीज हैं इन क्वाड कंट्रीज को जो है एक दिशा में ले जाया जाए। किस दिशा में ले जाया जाए, बिल्डिंग अ कोलिशन, कि एक गठबंधन निर्मित किया जाए, है ना, गठबंधन निर्मित किया जाए टू काउंटर, प्रतिरोध करने के लिए, गठबंधन निर्मित किया जाए प्रतिरोध करने के लिए। किसका प्रतिरोध करने के लिए, चाइना का। बीजिंग्स एग्रेशन, एग्रेशन का मतलब है आक्रामकता, बीजिंग है ना, कि भाई चाइना की जो आक्रामकता है ये इस क्षेत्र में ना, खास करके भारत का आसपास का जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र में चाइना की जो आक्रामकता बढ़ती जा रही है, उस आक्रामकता को, उस आक्रामकता का प्रतिरोध करने के लिए जो है एक गठबंधन निर्मित किया जाए, है ना। ऐसी बातें जो है मिस्टर पॉम्पेयो ने कही कि भाई मिस्टर ट्रंप ऐसा चाहते हैं। सेइंग दैट, कहते हुए, their partnership was not multilateralism for the sake of it. For the sake of, for the sake of का मतलब होता है के खातिर, मल्टीलेटरलिज्म का मतलब होता है बहुपक्षवाद। देखो बाइलेटरलिज्म का मतलब हो गया कि जब दो पक्ष, बाइलेटरल का मतलब होता है द्विपक्षीय, है ना, बाइलेटरलिज्म का मतलब होता है द्विपक्षीय संबंधित। मल्टीलेटरलिज्म का मतलब है जब कई देश एक साथ मिलते हैं। बाइलेटरल मतलब जब दो पक्ष जो है आपस में मिलते हैं ना और आपस में बातचीत करते हैं। तो मिस्टर माइक पॉम्पियो जो हैं उन्होंने इस बात को कहा, किस बात को कहा कि भाई हमें क्या करना चाहिए, मिस्टर ट्रंप ये चाहते हैं, है ना, मिस्टर ट्रंप ये चाहते हैं कि भाई क्या किया जाए, एक गठबंधन बनाया जाए क्वाड देशों के द्वारा, जिसके माध्यम से चाइना का प्रतिरोध किया जाए। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि भाई जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है, हमारा जो क्वाड है ना, यह सिर्फ हमने चाइना के प्रतिरोध के लिए नहीं बनाया है कि भाई इसके माध्यम से हम अन्य काम भी करेंगे। देखो एक बात तो उन्होंने क्या कही, एक बात उन्होंने ये कही कि चाइना का प्रतिरोध करने के लिए जो क्वाड कंट्रीज हैं उनको गठबंधन बनाना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने दूसरी बात ये भी कही कि हमने सिर्फ चाइना का विरोध करने के लिए इस क्वाड को निर्मित नहीं किया है, है ना। दैट देयर पार्टनरशिप, कि भाई उनकी जो पार्टनरशिप है ना, उनकी जो भागीदारी है, चारों देशों की जो भागीदारी है, उनका जो मल्टीलेटरलिज्म है for the sake of it, है ना, तो वह जो है ना मल्टी सिर्फ इसी के लिए नहीं बनाया हुआ है ना, अन्य कई भी काम है जो हम इस क्वाड के माध्यम से करेंगे।
He called on the entire Quad to collaborate. Collaborate का मतलब यही होता है एक दूसरे का सहयोग करना, to protect, collaborate to protect, है ना, कि भाई he called on the entire Quad to collaborate to protect the region. भाई उन्होंने जो है आमंत्रित किया, कॉल ऑन का मतलब है सबको आयोजित करना है ना, आवाज़ देना है ना, तो एक तरीके से उन्होंने आवाज़ दी या सभी को आमंत्रित किया है ना, पूरे की एंटायर का मतलब है कंप्लीट, पूरा, कि ये जो हमारे क्वाड कंट्रीज हैं, चारों देश हैं, इन चारों देशों को जो है मिस्टर माइक पॉम्पियो ने जो है आमंत्रित किया कि हम सबों, हम सबको क्या करना चाहिए, इस रीजन को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्षेत्र को प्रोटेक्ट करने के लिए एक दूसरे का सहयोग करना चाहिए। From what he called the CCP's exploitation. CCP China's Communist Party के लिए आया है सीसीपी, कि भाई चाइना जो है वो एक्सप्लोइटेशन का मतलब होता है शोषण करना, करप्शन यानी भ्रष्टाचार, कोहसन का मतलब होता है किसी को कुछ काम करने के लिए मजबूर करना, किसी पे दबाव डालना। तो देखो मिस्टर माइक पॉम्पियो ने जो है क्या कहा, उन्होंने ये कहा व्हाट ही कॉल्ड कि भाई चाइना जो है ना, चाइना जो है भारत के आसपास के क्षेत्र में क्या कर रहा है, शोषण कर रहा है, भ्रष्टाचार फैला रहा है, एक दूस-, दूसरे देशों को मजबूर कर रहा है, उन पे दबाव डाल रहा है। तो इसके खिलाफ हमें क्या करना चाहिए, चाइना के खिलाफ हमें जो है एकजुट होना चाहिए और इस क्षेत्र को प्रोटेक्ट करना चाहिए। तो ये जो बात कही उन्होंने, इस बात के माध्यम से इशारा किया उन्होंने, पॉइंटिंग टू मतलब इशारा करते हुए the L S C stand off है ना, कि भाई line of actual control, Bharat और चाइना के बीच में जो बॉर्डर को लेकर जो गतिरोध बना हुआ है ना, इस ओर था उनका इशारा कि देखो चाइना कितनी जोर जबरदस्ती कर रहा है, चाइना कितना भ्रष्टाचार कर रहा है, चाइना कितना जो है एक तरीके से शोषण कर रहा है। एज वेल एज साथ ही साथ Chinese aggression in the South and East China Sea, as well as साथ ही साथ चाइना जो है ना वह अपनी आक्रामकता का प्रदर्शन कर रहा है, कहां पर, in the South and East China Sea, कि भाई दक्षिण और पूर्वी जो एक तरह से सागर है ना चाइना के आसपास का, उस क्षेत्र में भी चाइना अपनी आक्रामकता को बढ़ा रहा है। तो यही मिस्टर पॉम्पियो ने चाहते थे कि भाई चारों देश जो है सहयोग करें और ये जो चाइना की आक्रामकता है इसे रोके। आगे देखते हैं, what he seemed to propose, what he seemed, seem का मतलब होता है प्रतीत होना, प्रपोज का मतलब है प्रस्तावित करना। What he seemed to propose was not just a coalition of democracies committed to a free and open Indo-Pacific as the Quad's informal charter has thus far stated. देखो क्या कहते हैं कि भाई मिस्टर माइक पॉम्पियो ने जो चीज़ें प्रस्तावित की है ना, जो चीज़ें प्रस्तावित की, तो क्या चीज़ें उन्होंने प्रस्तावित की, उन्होंने ज़्यादातर जो है चाइना के खिलाफ अपना पक्ष रखा है ना। तो एडिटोरियल कहता है कि भाई ये जो क्वाड कंट्रीज बने थे ना, वो सिर्फ इस काम के लिए नहीं बने थे कि चाइना का प्रतिरोध किया जाए। देखो यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, as the Quad's informal charter has thus far stated. आगे देखते हैं, what he seem to propose what not just a coalition of democracies. Coalition का मतलब हो गया गठबंधन, डेमोक्रेसीज का मतलब हो गया लोकतंत्र।
कमिटेड का मतलब होता है प्रतिबद्ध होना, किसी काम को करने को लेकर प्रतिबद्ध होना, to a free and open Indo Pacific. अब देखो इन चारों देशों ने, इन चारों डेमोक्रेसीज ने, इन चारों लोकतंत्रों ने जो गठबंधन बनाया है, ये गठबंधन जो है प्रतिबद्ध है किस चीज़ को लेकर कि भाई मुक्त रूप से और खुले रूप से भारतीय प्रशांत महासागरीय जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र में क्या किया जाए, एक तरीके से गठ, एक एकजुटता को बढ़ावा दिया जाए, सहयोग को बढ़ावा दिया जाए, है ना। तो ये तो है क्वाड का उद्देश्य। लेकिन माइक पोम्पेयो ने जो कहा, उनका इरादा, उन्होंने जो बातें प्रस्तावित की ना, वो बातें जिस बात को लेकर क्वाड गठन किया गया है उससे अलग नजर आई। एज क्यों? The Quad's informal charter has thus far stated. भाई क्वाड चार्टर का मतलब क्या होता है? चार्टर का मतलब होता है घोषणा पत्र। थस फार का मतलब होता है अब तक, स्टेटेड का मतलब है कहा गया है कि भाई क्वाड का जो घोषणा पत्र है उसमें अब तक जो कुछ कहा गया है, क्या कहा गया है क्वाड के घोषणा पत्र में? उस घोषणा पत्र में ये कहा गया है कि भाई चारों देश, क्वाड के चारों देश भारतीय प्रशांत महासागर क्षेत्र में जो है गठबंधन बनाकर एक दूसरे का सहयोग करेंगे। लेकिन मिस्टर मा-, माइक पोम्पेयो ने जो प्रस्ताव रखे, वे प्रस्ताव घोषणा पत्र से कुछ अलग ही थे। क्यों? क्योंकि प्रस्ताव में ज़्यादातर बात चाइना के खिलाफ की गई। आगे देखते हैं। इंस्टीड के बजाय, है ना, इंस्टीड का मतलब के बजाय, द यूएस सीम्स कीन के साथ में ऑन प्रीपोजिशन लगता है, बहुत अच्छी तरीके से याद कर लेना इसे, है ना, क्लोज टेस्ट में बहुत आता है। द यूएस सीम्स कि भाई अमेरिका जो है प्रतीत होता है ना, कीन ऑन, है ना, अमेरिका इस बात को लेकर जो है बहुत ही ज़्यादा उत्सुक प्रतीत होता है ना। कीन ऑन का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा उत्सुक होना किसी चीज़ को लेकर, बहुत ही ज़्यादा तत्परता दिखाना किसी चीज़ को लेकर। The US seems keen on turning the quadrilateral into, turn into का मतलब होता है परिवर्तित करना, कि भाई ये जो चारों देशों का क्वाड्रिलेटरल है, इस क्वाड्रिलेटरल को अमेरिका जो है, ऐसा लगता है कि अमेरिका जो है परिवर्तित करना चाहता है किस चीज़ में, a full fledged. Full fledged का मतलब होता है, जैसे बोलते हैं ना कि भाई आज वो खिलाड़ी जो है ना या वो टीम है वो बिल्कुल फुल फ्लेज्ड में है, मतलब पूरी फॉर्म में आ जाना, है ना, अपनी पूरी फॉर्म में आ जाना, है ना, बिल्कुल पूर्ण प्रदर्शन के साथ उतर जाना मैदान में, उसे बोलते हैं फुल फ्लेज्ड मिलिट्री अलायंस, है ना। कि भाई अमेरिका जो है इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा उत्सुक प्रतीत होता है कि अमेरिका क्या करना चाहता है, इस क्वाड्रिलेटरल को, इन चारों देशों का जो समूह है इसको परिवर्तित करना चाहता है मिलिट्री अलायंस, है ना, सैन्य गठबंधन के रूप में। अलायंस का मतलब है आपका गठबंधन, आपका सहयोग, of countries facing tensions with China, कि भाई अमेरिका क्या करना चाहता है, वे देश जो कि चाइना के साथ तनावपूर्ण स्थिति का सामना कर रहे हैं, उन देशों को चाइना, है ना, खासकर क्वाड्रिलेटरल देशों के लिए कहा जा रहा है, उन देशों को चाइना क्या करना चाहता है, एक मिलिट्री गठबंधन के रूप में निर्मित करना चाहता है ना, एक पूर्ण फुल फ्लेज का मतलब है एक पूर्ण मिलिट्री गठबंधन के रूप में अमेरिका इस क्वाड्रिलेटरल को परिवर्तित करना चाहता है। आगे देखते हैं।
द गवर्नमेंट, अब ये गवर्नमेंट आया है यहाँ पे भारत सरकार के लिए। The government should not downplay, downplay का मतलब होता है the government should not downplay, downplay का मतलब होता है किसी चीज़ के महत्व को, मतलब किसी चीज़ की इंपॉर्टेंट महत्व को कम करना है ना, कम करके दिखाना। डाउन प्ले यानी कम करके दिखाना। इंपोर्ट का मतलब है यहाँ पे इंपॉर्टेंस, महत्व of such openly stated intention. Intention का मतलब होता है इरादा, ओपनली स्टेटेड मतलब खुले रूप से जिसे आप कहते हो, है ना। एक तो होता है छिपा के किसी बात को कहना, एक होता है स्टेट का मतलब है कहना कि, कि आपके जो इरादे हैं उन्हें बिल्कुल खुले तरीके से कहना। तो government should not downplay कि भाई सरकार को जो है ये जो इस तरह के इरादे हैं ना अमेरिका के, इन इरादों को जो है the government should not downplay the import of such openly stated intentions, कि भाई अमेरिका के जो इस तरह के खुले इरादे हैं उनका जो महत्व है उस महत्व को भारत सरकार को कम करके नहीं दिखाना चाहिए, है ना। कुल मिला के भारत सरकार को जो है ना इसको इस मतलब बहुत ही अलर्ट रहने की जरूरत है भारत सरकार को, ये, ये editorial कहना चाहता है। क्यों? क्योंकि इस तरह से अमेरिका भारत के ऊपर डोमिनेट कर सकता है ना, भारत के ऊपर जो है अपना अधिकार जता सकता है। While Japan and Australia are bound, bound का मतलब होता है बंधे होना, जबकि जापान और ऑस्ट्रेलिया जो है वे बंधे हुए हैं बाय अलायंस। ट्रीटीज का मतलब होता है समझौते, अलायंस का मतलब है गठबंधन के जो समझौते होते हैं, सहयोग के जो समझौते हैं ना, गठबंधन समझौतों के लिए कहा गया है alliance treaties to the US. कि भाई अगर हम एक और देखें कि भाई जो जापान है और ऑस्ट्रेलिया है ये क्या है, अमेरिका के साथ बंधे हुए हैं। क्यों? क्योंकि जापान और ऑस्ट्रेलिया के, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने अमेरिका के साथ गठबंधन की कई संधियां कर रखी हैं। तो भाई जापान और ऑस्ट्रेलिया तो मजबूर हैं, उन्हें तो अमेरिका की बात माननी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि जापान और ऑस्ट्रेलिया ने अमेरिका के साथ कई समझौते कर रखे हैं। लेकिन New Delhi has thus far, thus far का मतलब है अब तक, लेकिन भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें तो भारत जो है अब तक charted its course, charted its course, chart one's course, इसका मतलब क्या होता है? कोर्स का मतलब है मार्ग, चार्ट का यहाँ पे मतलब है निर्मित करना, चार्टेड इट्स कोर्स का मतलब है अपना मार्ग निर्मित करना, है ना, इसे कहा जाता है ना चार्ट वंस कोर्स का मतलब है अपना मार्ग निर्मित करना। लेकिन भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें तो भारत ने अपना मार्ग स्वयं निर्धारित किया है। भारत जो है किसी भी देश से किसी भी तरह से बंधा हुआ नहीं है। ऑन स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमी का मतलब होता है स्वायत्तता, आपकी स्वतंत्रता। स्ट्रेटेजिक मतलब होता है सामरिक महत्व के जो बातें हैं, है ना, रणनीति संबंधी जो बातें हैं, है ना, युद्ध संबंधी जो बातें हैं। तो एडिटर यही कहना चाह रहा है कि भाई ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और जापान जो है वह अमेरिका के साथ कई गठबंधन के चलते बंधे हुए हैं, लेकिन भारत ने अब तक रणनीतिक मामलों में, लेकिन भारत ने रणनीतिक मामलों में अपनी स्वतंत्रता दिखाई है और अपना मार्ग खुद निर्धारित किया है। भारत ने रणनीतिक, भारत ने जो उसकी जो रणनीतिक आप कह सकते हो कि एक तरीके से जो सामरिक नीति है वह किसी देश के दबाव में आकर नहीं बनाई है। आगे देखते हैं।
Mister Pompeo's words could well be bluster. Born, born का मतलब एक तरीके से उत्पत्ति होना, किसी चीज़ का पैदा होना, और ब्लस्टर का मतलब होता है आक्रामक तरीके से, है ना, आक्रामक, जैसे आप नाराज हो तो जब आप नाराज होते हो ना, तो जब आक्रामक तरीके से आप बोलते हो, है ना, बहुत ही आक्रामक अंदाज में अगर आप बोलते हो तो उसे कहा जाता है bluster. Born of politics ahead of the US election. तो देखो यही editorial बात कहना चाह रहा है कि भाई ये जो मिस्टर पॉम्पेयो ने जो बातें कही है ना, तो उनकी बातें जो है उसमें आपको, है ना, उन्होंने आक्रामक तरीका से बोला है। ब्लस्टर का मतलब है आक्रामक तरीके से बोलना, है ना। Could well be, could be, be का मतलब है होना, कुड का मतलब कि भाई ऐसा हो सकता है ना, वेल मतलब पूरी पूरी संभावना बनती है कि मिस्टर पॉम्पेयो ने क्वाड्रिलेटरल मीटिंग में जो कुछ बातें कही हैं वे बातें आक्रामकता से भरी हैं, है ना, उनका जन्म जो है बड़ी ही आक्रामकता के साथ हुआ है उन बातों का। तो वो इसलिए हुआ है क्योंकि पॉलिटिक्स, राजनीति के चलते। अहेड ऑफ का मतलब होता है के पहले, के पूर्व, द यूएस इलेक्शन, कि भाई अमेरिका में जो इलेक्शन है उसके पहले जो राजनीति चल रही है ना, तो उस राजनीति से प्रेरित मिस्टर पॉम्पेयो के वर्ड्स हो सकते हैं। बट दे पॉइंट टू, लेकिन जो भी मिस्टर पॉम्पेयो ने कहा है वे इशारा करते हैं किस ओर, एन इंटरेस्ट, है ना, एन इंटरेस्ट का मतलब है एक रुचि होना, इन ब्रिंगिंग, ब्रिंगिंग का मतलब है लाने के लिए, India into bilateral tensions in the Indo Pacific. तो देखो मिस्टर पॉम्पेयो ने जो भी बातें कही हैं वे बातें जो है आक्रामकता से, गुस्से से भरी हुई हैं। क्यों? क्योंकि अमेरिका में चुनाव का दौर चल रहा है, चुनाव का सीजन चल रहा है अमेरिका में, तो पॉलिटिक्स के चलते उन्होंने ये बातें कही है ना, अमेरिका में चुनाव के पहले। लेकिन फिर भी मिस्टर पॉम्पेयो ने जो बातें कही हैं वे इशारा करती हैं किस ओर, मिस्टर पॉम्पेयो की बातें जो है इशारा करती हैं इस ओर कि अमेरिका जो है इंटरेस्टेड है किस चीज़ में, भारत को, है ना, bringing into bringing India into bilateral tensions in the Indo Pacific, कि भाई ये जो प्रशांत महासागरीय क्षेत्र है उस क्षेत्र में भारत को अमेरिका जो है द्विपक्षीय तनाव में लाना चाहता है, कि भाई ये जो China, while inviting the Quad to take a role, take a role का मतलब होता है भूमिका निभाना, है ना, अपना पार्ट प्ले करना। इनवाइटिंग का मतलब है बुलाते हुए, निमंत्रित करते हुए, सारे क्वाड कंट्रीज को निमंत्रित करते हुए, take a role in India China tension as well, कि भारत चाइना टेंशन। तो कुल मिला के क्या लगता है, ऐसा लगता है कि मिस्टर पॉम्पेयो के जो वर्ड्स हैं ना, वे वर्ड्स जो हैं भारत और चाइना के बीच में ये जो द्विपक्षीय तनाव बढ़ा हुआ है, इस तनाव को और ज़्यादा जो है अमेरिका बढ़ाना चाहता है और क्वाड कंट्रीज को आमंत्रित करना चाहता है कि भारत और चाइना के बीच में जो टेंशन है उसके लिए कुछ किया जाए। The Modi government has rebuff, rebuff का मतलब होता है फटकार देना, है ना, अस्वीकार कर देना, है ना, फटकारते हुए अस्वीकार कर देना, इसे कहते हैं हम रीबफ। तो देखो ये जो अमेरिका जो चाहता है ना, अमेरिका के जो इरादे हैं, उन इरादों को भारत सरकार ने अस्वीकार कर दिया है। इस तरह के जो सजेशंस हैं, इस तरह के जो सुझाव हैं, उन सुझावों को मिस्टर मोदी गवर्नमेंट ने जो है अस्वीकार कर दिया है।
And any shift would be unwise. Unwise का मतलब होता है गैर बुद्धिमत्तापूर्ण, है ना, अविवेकपूर्ण। अब अगर शिफ्ट का मतलब है परिवर्तन, बदलना, कि भाई मोदी गवर्नमेंट ने अमेरिका के जो भी इरादे हैं उन इरादों को अस्वीकार कर दिया है, और अब अगर मोदी गवर्नमेंट अमेरिका के इरादों को मान जाती है या अब अगर मोदी गवर्नमेंट कुछ परिवर्तन करती है अपनी नीति में, तो यह गैर बुद्धिमत्तापूर्ण होगा। ये editorial बात करता है। आगे देखते हैं, India has much to gain strategically. Strategically का मतलब होता है रणनीतिक रूप से, सामरिक रूप से, कि रणनीतिक रूप से भारत के पास काफ़ी कुछ प्राप्त करने के लिए है। गेन का मतलब है प्राप्त करना, फायदा होना। India has much to gain strategically and in terms of capacity building from the quadrilateral dialogue. And in terms of, in terms of का मतलब है कि अगर हम इस रूप में बात करें, कैपेसिटी बिल्डिंग का मतलब है अपनी क्षमता को और ज़्यादा बढ़ाना, फ्रॉम द क्वाड्रिलेटरल डायलॉग, कि भाई ये जो क्वाड्रिलेटरल देश हैं इन देशों के बीच में जो बातचीत हुई है, इस बातचीत के माध्यम से भारत अपनी क्षमता बढ़ा सकता है। बिल्कुल भारत जो है काफ़ी कुछ रणनीतिक रूप से जो है लाभ उठा सकता है क्वाड्रिलेटरल का, बट लिटिल, लेकिन इस बात से भारत को न के बराबर फायदा होगा। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है लिटिल, अगर यहाँ लिखा होता ना अ लिटिल तो इसका मतलब होता है कि भाई भारत कुछ फायदा उठा सकता है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है लिटिल यानी कि भारत न के बराबर, यानी कि नेगेटिव होता है जब लिटिल का हम प्रयोग करते हैं ना। But little from the impression, impression का मतलब है प्रभाव, कि ठीक है क्वाड्रिलेटरल के माध्यम से भारत जो है काफ़ी कुछ प्राप्त कर सकता है, लेकिन इस बात से भारत को कुछ भी नहीं मिलेगा, इस प्रभाव से, but little from the impression, लेकिन इस प्रभाव से भारत को कुछ भी नहीं मिलेगा। किस प्रभाव से? It is being led by Washington, कि अगर पूरे विश्व को ऐसा पता चलता है कि it is being led by Washington, कि भारत का प्रतिनिधित्व अमेरिका के द्वारा किया जा रहा है, ऐसा प्रभाव अगर पूरे विश्व में जाता है तो इस प्रभाव से भारत को कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए ये इंप्रेशन वर्ल्ड में नहीं जाना चाहिए कि भारत अमेरिका के द्वारा चलाया जा रहा है। But little from the impression, कि भाई इस इंप्रेशन से भारत को कोई फायदा नहीं होगा कि इट इज बीइंग लेड, कि भारत को जो है चलाया जा रहा है या फिर भारत का प्रतिनिधित्व किया जा रहा है किसके द्वारा? अमेरिका के द्वारा, वाशिंगटन के द्वारा। ऑन एन इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव, कि भाई जो भी महत्वपूर्ण पहल होते हैं, इनिशिएटिव का मतलब समझ गए ना आप, इनिशिएटिव का मतलब होता है पहल, किसी भी मुद्दे को उठाना है ना, उसको लिए कहा जाता है इनिशिएटिव। फॉर द रीजन, कि भाई for the region in which, कि भाई ये जो प्रशांत, भारतीय प्रशांत महासागरीय क्षेत्र है, इस रीजन की बात की जा रही है, इसमें जो भी पहल है, है ना, जो भी पहल करनी है, जो भी महत्वपूर्ण पहल है, उस पहल में अमेरिका के द्वारा भारत को गाइड किया जा रहा है, यह इंप्रेशन भारत के लिए उचित नहीं है, है ना। तो इस क्षेत्र के लिए कहा गया द रीजन इन विच, किस क्षेत्र के लिए, वही इंडो पैसिफिक रीजन के लिए कहा गया है। India इज एन, है ना भाई, इस क्षेत्र में कि भाई ये जो इंडो पैसिफिक क्षेत्र है ना, इस क्षेत्र में India is an equal and important stakeholder. इस क्षेत्र में भारत जो है एक बराबर और बहुत ही महत्वपूर्ण हितधारक है। स्टेक होल्डर का मतलब होता है हितधारक, है ना। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई भारत को पूरी तरीके से जागरूक होने की ज़रूरत है, भारत को अलर्ट रहने की ज़रूरत है। किसी भी तरह से ऐसा नहीं होना चाहिए कि भारत अमेरिका के कंट्रोल में आके अपने फैसले ले।